नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। हस्तशिल्प में निःशुल्क प्रशिक्षण पाने के लिए आवेदन करने की आज अंतिम तिथि। विकास और कल्याणकारी योजनाओं के लिए बिहार को मिले सात हजार तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए। रंगारंग कार्यक्रम के साथ होगा सोनपुर मेले का समापन। बिहार का लाल अमिताभ बच्चन के सवालों का देगा जवाब। उस्मान ख्वाजा ने एक बार फिर से आई सी सी से लिया पंगा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बी पी एस सी ग्यारहवीं बारहवीं के बीस विषयों का रिजल्ट जारी। बीते दिन सोमवार को बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा दूसरे चरण के बिहार शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के ग्यारहवीं एवं बारहवीं के बीस विषयों के रिजल्ट जारी कर दिए गए हैं, जिसमें कुल बाईस हजार एक सौ इकतीस शिक्षक अभ्यर्थी सफल हुए हैं। वहीं जिन बीस विषयों का रिजल्ट जारी किया गया है उसमें अर्थशास्त्र, संस्कृत, संगीत, जूलॉजी, समाजशास्त्र, दर्शनशास्त्र, मनोविज्ञान, गृह विज्ञान, इतिहास, एंटरप्रेन्योरशिप, बॉटनी, केमिस्ट्री, गणित, फिजिक्स, बांग्ला, Magahi, Bhojpuri, Prakrit, Pali और मैथिली विषय शामिल है। वहीं वे अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में शामिल हुए थे वो अपना रिजल्ट आयोग की आधिकारिक website H T T P S colon slash slash W W W dot B P S C dot B I H dot N I C dot in slash पर जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा इस रिजल्ट में जिन भी अभ्यर्थियों को सफलता मिली है उनका आज से यानी कि छब्बीस दिसंबर से काउंसलिंग शुरू हो चुका है, जो कि इकतीस दिसंबर तक चलेगा। बिहार में कोरोना मरीज की संख्या बढ़कर हुई चार। कोरोना के मामलों में एक बार फिर से बढ़ोतरी होने लगी है। बता दें कि अब बिहार में भी कोरोना के मामलों की संख्या चार हो गई है। दरअसल रोहतास में दस साल की बच्ची कोरोना संक्रमित पाई गई है। ऐसे में फिलहाल ये बच्ची नारायण मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती है। वहीं बच्ची को छोड़कर अन्य तीन कोरोना मरीजों का इलाज होम आइसोलेशन में किया जा रहा है। इस बारे में Bihar state surveillance officer doctor Ranjeet Kumar के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि कोरोना से लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, बल्कि सावधान रहना है और कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करना है। अस्पतालों में कोरोना मरीजों के लिए पर्याप्त व्यवस्थाएं हैं और लोगों को अब जरूरी है कि वे भीड़ भाड़ वाले एक इलाके में चेहरे पर मास्क का इस्तेमाल करें। हस्तशिल्प में निःशुल्क प्रशिक्षण पाने के लिए आवेदन करने की आज अंतिम तिथि। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो हस्तशिल्प में प्रशिक्षण लेना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान में हस्तशिल्प में निःशुल्क प्रशिक्षण पाने के लिए आवेदन करने की आज यानी कि छब्बीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को अंतिम दिन है। ऐसे में इच्छुक लोग website H T T P S colon slash slash U M S A S dot O R G dot in पर जाकर अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इसके लिए प्रायोगिक परीक्षा दस्तावेज सत्यापन अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस को दोपहर ग्यारह बजे से किया जाएगा। इस प्रशिक्षण के तहत सूत बनाई, पाषाण शिल्प, मेटल क्राफ्ट, सिक्की कला, सेरामिक शाखा, वेणु शिल्प, सूजनी शाखा, गुड़िया शाखा, जूट शाखा, Madhubani painting, Tikuli painting, Manjusha painting, paper mache शिल्प, मृण्मय कशीदाकारी, काष्ठ तक्षण, रंगाई छपाई और चर्म शिल्प शामिल है।
चार लाख नियोजित शिक्षकों को मिला राज्य कर्मी का दर्जा। आज बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में हुई Nitish cabinet की बैठक में कुल उनतीस एजेंडों पर मुहर लगाई गई, जिसमें बिहार सरकार के द्वारा राज्य के चार लाख नियोजित शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा देने के वादे को भी पूरा किया गया। दरअसल Nitish cabinet में बिहार विद्यालय विशिष्ट शिक्षक नियमावली दो हजार तेईस को स्वीकृति दे दी गई है। ऐसे में अब बिहार के सभी नियोजित शिक्षक विशिष्ट शिक्षक कहलाएंगे। हालांकि उन्हें बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा आयोजित की जाने वाली एक मामूली परीक्षा को पास करनी होगी। इसके बाद सरकार के द्वारा उन्हें राज्यकर्मी का दर्जा दे दिया जाएगा। वह इस खबर से शिक्षकों में खुशी का माहौल है। रंगारंग कार्यक्रम के साथ होगा सोनपुर मेले का समापन। सारण डी एम अमन समीर के द्वारा दिए गए जानकारी के अनुसार आज यानी कि छब्बीस दिसंबर को शाम साढ़े चार बजे बिहार सरकार के विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी मंत्री सह सारण के प्रभारी मंत्री सुमित कुमार सिंह के द्वारा विश्व प्रसिद्ध हरिहर क्षेत्र सोनपुर मेले का विधिवत रूप से समापन किया जाएगा। वहीं समापन समारोह के बाद पर्यटन विभाग के मुख्य मंच से सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया जाएगा। मालूम हो कि आज सोनपुर मेला के समापन समारोह में पर्यटन विभाग के मुख्य मंच पर इंडियन आइडल के विनर पवनदीप तथा Indian Idol fame Arunita Kanjiwala के द्वारा अपने सुरों का जलवा बिखेरा जाएगा। इसके अलावा कई और अन्य चर्चित गायक के द्वारा भी अपनी प्रस्तुति दी जाएगी। वहीं समापन सत्र में विभिन्न विभागों के स्टॉल पर हुए कारोबार तथा मेले में प्राप्त कुल राजस्व की जानकारी भी दी जाएगी। विकास और कल्याणकारी योजनाओं के लिए बिहार को मिले सात हजार तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए। वित्त मंत्रालय के द्वारा विभाज्य करों में राज्यों की हिस्सेदारी के अतिरिक्त किस्त के रूप में बिहार को इस माह सात हजार तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए दिए गए हैं। ऐसे में इस राशि से राज्य में आधारभूत संरचनाओं का विकास किया जाएगा। इसके अलावा सामाजिक व जन कल्याणकारी योजनाओं पर भी यह राशि खर्च की जा सकती है। इनके अतिरिक्त किसी दूसरे मद में यह राशि व्यय नहीं होगी। जारी हुई यह राशि कर हस्तांतरण की नियमित किस्तों के अतिरिक्त है। नियमित किस्त भी अपने निर्धारित समय पर मिल जाएगी। उसके दस जनवरी के आसपास मिलने की संभावना है। नियमित किस्त का यह दसवां चरण होगा। उल्लेखनीय है कि केंद्रीय करों में राज्यों की हिस्सेदारी बढ़ाकर बयालीस प्रतिशत की जा चुकी है। संस्कृत शिक्षा बोर्ड ने मध्यमा परीक्षा दो हज़ार चौबीस के लिए फॉर्म भरने की अंतिम तिथि बढ़ाई। बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड के द्वारा मध्यमा परीक्षा में परीक्षार्थियों की संख्या में कमी को देखते हुए एक बार फिर से परीक्षा फॉर्म के भरने की अंतिम तिथि को बढ़ा दिया गया है। बता दें कि अब परीक्षा फॉर्म भरने की अंतिम तिथि तीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई है। वहीं इसके लिए परीक्षा का आयोजन उन्नीस से तेईस जनवरी दो हज़ार चौबीस तक किया जाएगा और इस परीक्षा में शामिल होने के लिए प्रवेश पत्र जनवरी के पहले सप्ताह में जारी किया जाएगा। वहीं बोर्ड की ओर से परीक्षार्थियों की संख्या को कम होते देखते हुए उन स्कूलों में प्राचार्य को प्रभारी से हटाने का निर्णय लिया गया है जो सात से आठ स्कूलों में प्रभारी बने हुए हैं। बोर्ड के अनुसार अब एक प्राचार्य अतिरिक्त एक अन्य स्कूल के प्रभारी प्राचार्य रह पाएंगे।
शहीद चंदन के भाई ने बिहार सरकार पर बोला हमला, सी एम योगी की कर दी तारीफ। नवादा के वीर लाल छब्बीस वर्षीय चंदन कुमार बीते इक्कीस दिसंबर को दोपहर करीब साढ़े तीन बजे जम्मू कश्मीर में हुए आतंकी हमले में शहीद हो गए थे। वहीं उनका पार्थिव शरीर बीते दिन उनके गांव नारो मुरार पहुंचा, जहां उनका अंतिम संस्कार राजकीय सम्मान के साथ पूरा किया गया। वहीं शहीद चंदन के भाई पीयूष के द्वारा बिहार सरकार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इस मामले में सरकार से कोई मांग करना व्यर्थ है। बिहार सरकार जातीय गणना कराकर पहले समाज को बांट दी है। सरकार पहले ही मान चुकी है कि किस जाति का बेटा शहीद होगा तो उसके अंतिम यात्रा में उन्हें शामिल होना है। बिहार सरकार की तरफ से चंदन के लिए एक ट्वीट भी नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि सरकार को शर्म आनी चाहिए। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार नए शहीद को पचास लाख कैश, एक नौकरी और शहीद के नाम से सड़क बनाने का फैसला लिया है और बिहार में क्या हुआ है। बिहार का लाल अमिताभ बच्चन के सवालों का देगा जवाब। बिहार के फारबिसगंज के ललित के द्वारा रियलिटी शो कौन बनेगा करोड़पति में हॉट सीट पर बैठकर महानायक अमिताभ बच्चन के सवालों बच्चन के सवालों का जवाब दिया जाएगा। बता दें कि शो का टेलीकास्ट छब्बीस दिसंबर यानी कि आज से अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस के बीच किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ललित के द्वारा शो में जीती गई राशि का खुलासा करारनामे की शर्तों को देखते हुए नहीं किया गया है। उन्होंने बताया कि उन्होंने शो में अमिताभ बच्चन के साथ फारबिसगंज की खूब चर्चा की है। ललित के के बी सी में पहुंचने को लेकर शहर में खुशी का माहौल है। मालूम हो कि इससे पहले भी इक्कीस अगस्त दो हज़ार चौदह को फारबिसगंज के रामपुर मोहल्ले की फातिमा ने के बी सी में स्थान बनाते हुए पच्चीस लाख की राशि भी जीती थी। नेपाल की पवित्र नदियों के जल से श्री राम का होगा जलाभिषेक। अयोध्या में बाईस जनवरी में होने वाले रामलला की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर प्रभु श्री राम के ससुराल और माता जानकी के मायके जनकपुर धाम में भी उत्सव का माहौल है। बता दें कि एक तरफ जहां जानकी मंदिर प्रबंध समिति की ओर से श्री राम के गृह प्रवेश में एक हजार भार भेजा जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर नेपाल की विभिन्न नदियों के जल से प्रभु के जलाभिषेक की भी तैयारी चल रही है। बता दें कि नेपाल की बागमती, कमला, नारायणी, देवघट, गंगा सागर सहित विभिन्न नदियों व सरोवरों से वीरगंज स्थित श्री गहवामाई समिति और विश्व हिंदू परिषद के सहयोग से दो सौ पचास लीटर जल को पीपल के कलश में एकत्रित किया गया है। ऐसे में यह जल बुधवार की सुबह आठ बजे अयोध्या के लिए प्रस्थान करेगी। कौन बनेगा करोड़पति के नाम पर ठगी। बिहार में साइबर ठगी से जुड़े मामलों में इन दिनों वृद्धि देखी जा रही है। बता दें कि ताजा मामला बिहार के जमुई का है, जहां लक्ष्मीपुर इलाके से पुलिस के द्वारा साइबर अपराधी गिरोह के सरगना राजीव सिंह को गिरफ्तार किया गया है, जिसके खिलाफ साइबर आतंकवाद के आरोपों में केस दर्ज है, जिसका संबंध पाकिस्तान से है। दरअसल बीते साल जून के महीने में कौन बनेगा करोड़पति के नाम पर लाखों रुपए की ठगी की गई थी। उस समय पाकिस्तान के अलग अलग बैंकों का चेकबुक, ए टी एम कार्ड और तीन लाख कैश बरामद किए गए थे। फिलहाल गिरोह के अन्य सदस्यों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस के द्वारा लगातार अभियान चलाया जा रहा है। सी डी पी ओ सतीश सुमन के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस गिरोह का कनेक्शन पाकिस्तान से है।
लालू को ई डी के समन पर बोले सम्राट चौधरी। रेलवे में नौकरी के बदले जमीन और फ्लैट कराने के मामले में ई डी के द्वारा राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को भेजे गए समन पर बिहार बी जे पी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा लालू प्रसाद यादव पर जोरदार हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि सी बी आई और ई डी लालू प्रसाद के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। यू पी ए में जब सरकार में थे तब भी केंद्रीय एजेंसियों को तोता बताते थे। उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचारियों को यह लगेगा उनको जेल जाना पड़ेगा, कोई रोक नहीं सकता। उन्होंने कहा कि बी जे पी नीतीश कुमार और लालू प्रसाद दोनों से लड़ेगी और दोनों को दो हज़ार चौबीस में हराने का काम करेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ई डी के द्वारा जमीन के बदले नौकरी मामले में लालू प्रसाद को पूछताछ के लिए सत्ताईस दिसंबर को दिल्ली बुलाया गया है। क्रिसमस पर तेजस्वी ने बेटी संग किया डांस, दादी भी दिखी साथ। बीते दिन पच्चीस दिसंबर यानी कि क्रिसमस डे के मौके पर बाजारों में काफी चहल पहल देखने को मिला। इसी कड़ी में बीते दिन बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी अपनी पत्नी राजश्री और अपनी बेटी कात्यायनी के साथ अपने पटना स्थित आवास पर क्रिसमस डे मनाते दिखे। इसका वीडियो तेजस्वी यादव के द्वारा अपने सोशल मीडिया पर भी शेयर किया गया है, जिसमें जिसमें वह अपनी बेटी कात्यायनी को गोद में लिए नजर आ रहे हैं और काफी खुश भी हैं। वहीं म्यूजिक के धुन पर सभी लोग झूमते दिख रहे हैं। इस दौरान राजश्री भी काफी खुश दिख रही हैं। बता दें कि राजश्री और बेटी कात्यायनी दोनों के द्वारा इस दौरान रेड कलर का ड्रेस पहना गया है। वहीं इन सबके अलावा खुद बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी भी अपनी पोती कात्यायनी के साथ क्रिसमस मनाते नजर आ रही हैं। दो हज़ार चौबीस लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटी बी जे पी, इस दिन होगी बैठक। बिहार में महागठबंधन सरकार को चुनौती देने के लिए भाजपा की ओर से तैयारियां शुरू कर दी गई है। बता दें कि तीस दिसंबर दो हज़ार तेईस को भाजपा के द्वारा पार्टी प्रदेश कार्यालय में एक बैठक बुलाई गई है। बता दें कि यह बैठक भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी की अध्यक्षता में आयोजित की जाने वाली है, जिसमें प्रदेश पदाधिकारियों, सभी जिला अध्यक्षों, लोकसभा प्रभारी एवं लोकसभा संयोजक को आमंत्रित किया गया है। संभव है कि बैठक में शीर्ष नेतृत्व की ओर से संगठनात्मक गतिविधियों को धरातल पर उतारने के लिए दिए गए निर्देश लागू करने की रणनीति सम्राट चौधरी साझा करेंगे। बैठक को प्रदेश संगठन महामंत्री भीखू भाई दलसानिया एवं क्षेत्रीय संगठन महामंत्री नागेंद्र नाथ संबोधित करेंगे। उस्मान ख्वाजा ने एक बार फिर से आई सी सी से लिया पंगा। एक बार फिर से ऑस्ट्रेलिया के सलामी बल्लेबाज उस्मान ख्वाजा के जूतों ने सुर्खियां बटोर ली है। दरअसल उनकी एक तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही है, जिसमें दूसरे टेस्ट में उस्मान ख्वाजा जूतों पर अपने बच्चों का नाम लिखकर पहुंचे हैं। हालांकि इस बार भी उस्मान ख्वाजा के द्वारा इस काम को करने के लिए आई सी सी के द्वारा परमिशन नहीं लिया गया। बता दें कि बॉक्सिंग डे टेस्ट के दौरान अपने बेटे और जूतों पर इजरायल हमास जंग से जुड़े मैसेज लगाने की अनुमति मांगी थी, जिसे आई सी सी के द्वारा खारिज कर दिया गया था। इसके बावजूद भी उस्मान ख्वाजा के द्वारा अपने जूतों पर अपने बच्चों के नाम लिखा गया और उस जूते के साथ मैदान पर उतरे, जिसको लेकर अब आई सी सी के द्वारा उनके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, दूसरे चरण के बिहार शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के ग्यारहवीं एवं बारहवीं के कितने विषयों का रिजल्ट जारी किया गया है? ऑप्शन ए तेईस, ऑप्शन बी बाईस, ऑप्शन सी इक्कीस, ऑप्शन डी बीस।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बीस। अगला सवाल, मध्यमा परीक्षा दो हज़ार चौबीस के लिए फॉर्म भरने की अंतिम तिथि कब तक बढ़ाई गई है? ऑप्शन ए तीस दिसंबर दो हज़ार तेईस, ऑप्शन बी उनतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस, ऑप्शन सी अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार तेईस, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तीस दिसंबर दो हज़ार तेईस। अगला सवाल, बिहार में कोरोना मरीज की संख्या बढ़कर कितनी हो गई है? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी छह। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी चार। अगला सवाल, विकास और कल्याणकारी योजनाओं के लिए बिहार को कितने रुपए मिले हैं? ऑप्शन ए तीन हजार करोड़, ऑप्शन बी चार हजार एक सौ अट्ठाईस करोड़, ऑप्शन सी सात हजार तीन सौ अड़तीस करोड़, ऑप्शन डी आठ हजार करोड़। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी सात हजार तीन सौ अड़तीस करोड़। अगला सवाल, नेपाल की पवित्र नदियों व सरोवरों से एकत्र किए गए कितने लीटर जल से श्री राम का जलाभिषेक होगा? ऑप्शन ए सात सौ लीटर, ऑप्शन बी छह सौ पचास लीटर, ऑप्शन सी पाँच सौ लीटर, ऑप्शन डी दो सौ पचास लीटर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी दो सौ पचास लीटर। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अखिलेश कुमार, धीरज कुमार, सचिन कुमार, बिट्टू कुमार, ऋषिकेश शाह, बाबूलाल मरांडी, रंजीत कुमार, नौशद राजा, राजकिशोर महतो, मोहम्मद शकील, मोहम्मद शकीर हुसैन, जितेंद्र ठाकुर, सदुल्लाह पलवी, वेद प्रकाश सिंह, रवि कुमार राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार बिहार में सरकार के द्वारा किन किन क्षेत्रों के विकास पर पहले ध्यान देना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें।